नमस्कार, ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आप सभी ने ना भिंडी की कई तरह की सब्ज़ी खाई होगी, पर इतनी मसालेदार और इतनी बढ़िया सी ना भिंडी की सब्ज़ी आपने कभी नहीं ट्राई की होगी। ये इतनी टेस्टी बनती है ना, इसे आप चावलों के साथ, रोटी, खिचड़ी, पराठे या फिर आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं। ये इतनी मसालेदार और टेस्टी बनती है ना, अभी मैं इसमें बता रही हूँ ना आपको कि इसे कैसे बनाएं तो ही मेरे मुंह में पानी आ रहा है। ये इतनी बढ़िया बनती है। तो चलिए बनाते हैं। ये एकदम मसालेदार होती है ना, तो सबसे पहले एक कटोरी ले लें या छोटी सी प्लेट। इसके अंदर आपको डालना है दो चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर और स्वाद अनुसार नमक। और इसी के साथ ना आमचूर का पाउडर डाल देंगे चटपटापन के लिए एक चौथाई चम्मच जितना, और एक बड़ा चम्मच इसके अंदर आपको तेल डाल देना है। सभी मसालों को ना तेल के अंदर अच्छे से मिला लेना है। अब आप सोच रहे होंगे कि मैंने इसके अंदर तेल क्यों डाला। तेल से क्या होगा कि एक दूसरे से ये मसाले चिपक जाएंगे, ये जो मसाला है ना थोड़ा सा चिपचिपा हो जाएगा, इसके लिए तेल का इस्तेमाल किया है। उसके बाद मैंने यहाँ पर भिंडी ले ली थी, इसे मैंने पानी से अच्छे से वॉश कर लिया था और ऊपर नीचे से थोड़ा सा इसके डंठल काटने के बाद मैंने इसे बीच से कट लगा लिया है। पूरा काटना नहीं है भिंडी को बीच से, बस आधे तक कट लगाना है। और ये एकदम मसालेदार जो हमने मसाला बनाया था ना, वो ये कट के अंदर आपको अच्छे से भर लेना है। अच्छे से देखिए इस तरह से भिंडी में लगा लेना है। तो आप सोच रहे होंगे कि इसमें मसाले काफ़ी ज़्यादा है, क्योंकि देखिए भिंडी तो एक सब्जी है, उसका कोई इतना स्वाद नहीं होता है, तो ये बीच में मसाला जाएगा और ये इतनी मसालेदार बनेगी ना, आपको खाकर मज़ा आ जाएगा। देखिए इस तरह से अच्छे से सारी भिंडी में मसाला भरने के बाद पैन में आपको सिर्फ एक चम्मच तेल डालना है, कम तेल में भी बन जाती है। जैसे ही तेल गर्म हो जाए तो ये मसाले वाली भिंडी डाल दे, अच्छे से मिलाते हुए एक मिनट तक इन इसको खुला ही आपको भून लेना है, बस ढकना नहीं है, खुला ही भून लीजिए। और इसे ढककर अब आपको इसे तीन से चार मिनट तक पकाना है। बीच-बीच में आपको इसे चेक भी करते रहना है। तो तीन से चार मिनट के बाद आप देख सकते हैं भिंडी सॉफ्ट हो गई है। बस इसे अब खुला ही पकाएंगे तकरीबन और दो से तीन मिनट के लिए। तो क्या होगा ना, इसमें हल्की सी भिंडी क्रिस्पी हो जाएगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं तीन से चार मिनट हो गए और ये मसालेदार भिंडी बनकर तैयार है। रोटी, पराठे, राइस, खिचड़ी या ऐसे ही इसे खाएं। कभी-कभी खाते हैं ना मसालेदार, तो ये ज़रूर ट्राई कीजिएगा आप, आपको बहुत ही पसंद आएगी। बनाने में भी सिंपल है, खाने में भी बहुत टेस्टी है। ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट्स बताइए रेसिपी कैसी लगी है। अच्छी लगी इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए थैंक यू फॉर वॉचिंग।